Hello everyone, AKTU BTech round one का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आ चुका है स्टूडेंट्स। तो आज के इस वीडियो में समझेंगे स्टूडेंट्स Freeze or Float कैसे करना है, फ्लॉट करने के बाद आपकी वो सीट बचेगी कि नहीं जो मिली हुई है, ठीक है स्टूडेंट। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। स्टूडेंट्स जो आपको Freeze या Float करने का टाइम दिया गया है वो 15 से 17 अक्टूबर के बीच में दिया गया है। आप देख सकते हैं online willingness freeze slash float 15 से 17 अक्टूबर, 17 अक्टूबर रात के 12 बजे के पहले। और स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं payment of seat confirmation 20,000 सारे स्टूडेंट्स को पे करना है और 12,000 उसको पे करना है जो एस सी एस टी से, ठीक है स्टूडेंट यहाँ पे। और स्टूडेंट्स इसके बाद नेक्स्ट राउंड में आप सीट को अल्टर भी कर सकते हैं, अभी उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं Freeze or Float. अगर किसी भी स्टूडेंट को लगता है कि उसको वो सीट नहीं मिली है जो चाहिए थी तो वो पूरी तरीके से पूरे कॉन्फिडेंस के साथ Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता है। क्योंकि स्टूडेंट्स अगर आप Float का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, Float का ऑप्शन चूज करते हैं, तो उसके बाद क्या होगा कि आप ऊपर की तरफ जाएंगे, अपग्रेडेशन की तरफ जाएंगे, ठीक है स्टूडेंट। लेकिन अगर आपको मौका नहीं मिलता ऊपर जाने की तरफ तो आपकी जो सीट है वो आपकी कंफर्म रहेगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो सीट भी आपके हाथ से चली जाएगी, ठीक है। आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी चॉइस फिलिंग एकदम सही है और आपको ऊपर जाने का पूरा मौका है, अगर आपको लगता है, ठीक है, तो आप पूरी तरीके से Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स अगर आपको लगता है कि नहीं आपको जो सीट चाहिए थी वो आपको मिल चुकी है तो आप Freeze का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। लेकिन आ, हो सकता है फर्स्ट राउंड में ज़्यादातर लोगों को उनके जो भी चॉइस की सीट होगी वो नहीं मिली होगी, तो सारे लोग क्या कर सकते हैं, Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर उनको लगता है कि नहीं उनको फर्स्ट चॉइस सेकंड चॉइस नहीं मिली है, बहुत नीचे की चॉइस मिली है, वो पूरी तरीके से Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। उनकी जो सीट है वो तो कन्फर्म रहेगी रहेगी, ऊपर जाने का उनके उनके पास चांस रहेगा। लेकिन स्टूडेंट्स अगर नेक्स्ट राउंड में ऊपर की कोई सीट मिल गई, ऊपर की जो भी आपने जो आपको मिली हुई है उससे ऊपर की कोई सीट मिल गई, तो आपकी जो पुरानी सीट थी वो तब कैंसिल हो जाएगी। तभी वो सीट तभी कैंसिल होगी जब आपको ऊपर की कोई चॉइस मिल जाएगी, ठीक है। अगर ऊपर की चॉइस नहीं मिल रही है तो फिर वो आपकी सीट बची रहेगी। लेकिन स्टूडेंट नेक्स्ट राउंड में अगर आपको आपने Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, ऊपर की चॉइस मिल गई और आप चाहते हैं कि नीचे की चॉइस मिल जाए, तो फिर ऐसा नहीं होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूजन में थे, सर Float करने के बाद उनकी वो सीट बचेगी कि नहीं बचेगी, ठीक है। तो वो सीट तो उनकी है ही, लेकिन उसके ऊपर और उनको अच्छा मिल सकता है। अगर अच्छा मिलेगा तो फिर उनकी पुरानी सीट जाहिर सी बात है किसी और को दी जाएगी अगर उससे अच्छा उनको मिलेगा, ठीक है स्टूडेंट। तो सारे लोग कॉन्फिडेंस के साथ Float का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसको भी लगता है कि नहीं उनको अभी अपने पसंद की सीट नहीं मिली, ठीक है स्टूडेंट। और यहाँ पे देख सकते हैं आप Freeze या Float करने के लिए आपको 20,000 का पे करना होगा सारे स्टूडेंट्स को, ठीक है। और जो एस सी एस टी से हैं उनको 12,000 का पे करना होगा। स्टूडेंट जब आप नेक्स्ट राउंड में जाएंगे, नेक्स्ट राउंड में जाने के बाद स्टूडेंट आप अपनी चॉइसेज अल्टर भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता नहीं चॉइसेज अल्टर करनी चाहिए, चेंज करनी चाहिए, ऐड करनी चाहिए, आप कर सकते हैं। इवन आप थर्ड राउंड तक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्ड राउंड में चेंज कर सकते हैं। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं, online choice locking last option to change, यानी कि थर्ड राउंड तक आपके पास मौका है। थर्ड राउंड के बाद आप अपनी चॉइसेज अल्टर नहीं कर सकते। अभी तो आप कर सकते हैं सेकंड राउंड में जब आप जाएंगे, ठीक है, थर्ड में भी आप कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स अगर हम बात करें थर्ड राउंड के बाद स्टूडेंट अब जब आप फोर्थ राउंड में जाएंगे, फोर्थ राउंड में आप देख सकते हैं, थर्ड राउंड में आप कर सकते हैं, उसके बाद फोर्थ जो सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा उसमें आपको फिर डायरेक्ट ऑटो Freeze हो जाएगा, उसमें Float का ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है स्टूडेंट। डायरेक्ट आपकी सीट जो भी होगी, जो मिली, जो मिल जाएगी वही Freeze हो जाएगी, यानी कि ऊपर की ही सीट मिलेगी आपको, जो सीट मिली हुई है उससे नीचे नहीं जाएगा, ठीक है, उससे ऊपर ही जाएगा या फिर वही सीट जो है वो Freeze हो जाएगी। ये है, आप देख सकते हैं। उसके पहले आपकी फिजिकल रिपोर्टिंग भी है स्टूडेंट्स, आप देख सकते देख सकते हैं फिजिकल रिपोर्टिंग थर्ड राउंड के बाद एक नवंबर से चार नवंबर के बीच में फिजिकल रिपोर्टिंग है और mandatory physical reporting at the allotted institution for freeze candidate, यानी कि Freeze कैंडिडेट के लिए जो Float का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे थर्ड के बाद उनके लिए नहीं है। और फोर्थ में सीट अलॉटमेंट जो आएगा ऑटो Freeze होकर के आ जाएगा, ठीक है। और जिनका भी फर्स्ट राउंड में अभी कुछ नहीं मिला है उनका ऑटोमेटिक Float होकर के सेकंड राउंड में वो चले जाएंगे। अगर सेकंड राउंड में उनको कोई सीट मिलती है तो फिर वहाँ पर उनको चांस मिलेगा Freeze या Float का और पेमेंट करना होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चलेगा। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि जैसे ही और फर्दर राउंड चलता रहेगा हम आपको इन्फॉर्म कर, करते रहेंगे कैसे क्या करना है। Okay, thank you.